तो एक सवाल ये है कि अगर मैं किसी को उधार दूं और वो वापस बढ़ा कर दे तो क्या ये सूद होगा? किसी भाई का सवाल ये है कि उन्होंने किसी को उधार दिया है पैसा, अब जो वो रिटर्न कर रहा है तो वो असल अमाउंट से बढ़ा के दे रहा है, यानी एक लाख रुपया दिया था तो शायद एक लाख दस हज़ार ऐसे कुछ बढ़ा के दे रहा है। तो जो बढ़ा के वापस कर रहा है क्या ये सूद है कि नहीं? तो देखिए, इसकी दो शक्ल हो सकती है। एक तो ये कि आप कर्ज़ देते वक्त ये तय कर दें कि आपको बढ़ा के देना है, या ये कि उसको कुछ ऐसा इशारा दें, यानी खुल कर ना कहें कि बढ़ा को देना, लेकिन कुछ ऐसा इशारा दे दें और कुछ ऐसी बात कह दें कि उसके दिमाग में बात बढ़ जाए कि हाँ भाई ये कुछ मज़ीद फ़ायदा चाहता है इस कर्ज़ पर, तो वो सूद होगा। आप सराहतन ये कह दें कि ज़्यादा चाहिए या इशारतन ये कह दें कि ज़्यादा चाहिए, उस बिना पर अगर वो बढ़ा के दे रहा है तो ये सूद होगा। कुल्लु qarz जरा मनफ़ातन फ़हुवा रिबा, कि जो qarz भी अगर फ़ायदा दिलाए वो सूद है, यानी मुआहदे के तहत अगर आपने मुआहदा किया और उस मुआहदे के तहत आप वो फ़ायदा हासिल कर रहे हैं तो ये सूद होगा। लेकिन अगर इत्तेफाक से कोई आदमी कर्ज़ा वापस करते हुए बढ़ा कर दे अपनी तरफ से, आपने कोई डिमांड नहीं किया, कोई मुतालबा नहीं किया, qarz देते वक्त कोई मुतालबा नहीं किया और ना ही कोई इशारा किया, फिर भी कोई आदमी आपको रकम वापस कर रहा है तो अपनी खुशी से आपको बढ़ा के दे रहा है, तो इसमें कोई हर्ज की बात नहीं है। चुनांचे एक हदीस है सही बुखारी में, हदीस नंबर दो हज़ार तीन सौ बानवे, अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु अन्हु हदीस के रावी कहते हैं कि अन्ना रजुलन अतन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यतक़ाज़ाहु बईरन, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक शख्स आया जो qarz में दिया हुआ अपना ऊँट मांग रहा था, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे qarz लिया था एक ऊँट, और वो अपना कर्ज़ा वापस मांगने आया। फ़क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आतू, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इसे दे दो, यानी ऊँट मांगने आया इसका ऊँट इसको दे दो। फ़क़ालू मा नजिदु इल्ला सिन्नन अफ़ज़ल मिन सिन्न, तो सहाबा कराम कहते हैं कि ये जो इस्लाम, तो अल्लाह के नबी ने कहा कि उसको दे दो, कहा कि गरचे हमारा ऊँट अच्छा है फिर भी उसे दे दो। फ़इन्न मिन ख़ियारिन नासि अहसनुहुम क़ज़ाअन, और आगे आप सल्लल्लाहु ने एक बात ये भी कही कि कर्ज़ा वापस लौटाने में वो लोग सबसे बेहतर हैं जो कर्ज़े को बेहतर शक्ल में वापस करते हैं। यानी अगर हमने किसी का एक लाख लिया है और वापस करते हुए अगर हम बढ़ा कर दें अपनी खुशी से, अपनी मर्ज़ी से, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसा अमलन किया भी है और इसकी हौसला अफजाई की है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो ऊँट दिया था वो उससे ज़्यादा कीमती था, उसका जो ऊँट था जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने qarz में लिया था उससे कहीं ज़्यादा बेहतर और कीमती ऊँट आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको रिटर्न किया, उसको वापस किया। और साथ में कहा भी कि फ़इन्न मिन ख़ियारिन नासी अहसनुहुम क़ज़ाअन, कि लोगों में बेहतर लोग वो हैं जो qarz को वापस करते हुए अच्छी तरह वापस करें, यानी कुछ बढ़ा के दें। तो अगर कोई आदमी बढ़ा के दे रहा है अपनी मर्ज़ी से, अपनी खुशी से, तो न सिर्फ ये जायज़ है बल्कि बेहतर है और ये सूद नहीं है, क्योंकि इस पर सही और सरी हदीस मौजूद है। उम्मीद है कि आपको जवाब मिल गया होगा।
ऐसे ही और वीडियोस बनाने में हमारी मदद करें। iPlus TV को जरूर डोनेट करें।